iPhone, नाम तो सुना होगा, आपको पता है, जब भी कोई दोस्तो पहली बार iPhone इस्तमाल करता है, और कुछ समय बाद इस्तमाल करने के बाद, उसका कुछ ऐसा रियक्शन होता है येस दोस्तो, जब आप दोस्तो पहली बार एक Android से iOS यानी की iPhone में स्वीच करोगे, तो कुछ समय इस्तमाल करने बाद, शायद आपका भी यही रियक्शन होगा क्या आपको पता है कि iPhone में दोस्तो बहुत सारी ऐसी चीज़े हैं जिनसे iPhone यूजर्स बहुत ज्यादा चिड जाते हैं, इरिटेट हो जाते हैं और बहुत सारी ऐसी फीचर्स ही नहीं है iPhone में, जिसके वज़े से लोग बाद में iPhone लेके पज़ताते हैं अब ऐसा मैं क्यों क्या रहा हूँ, वीडियो लाश तक देखो आपको सब कुछ समझा जाएगा 1. Incoming Call Screen मुझे सबसे मोस्त इरिटेटिंग चीज आईफोन की Incoming Call Screen लगती है आप दूस्ते इससे पहले Android में आपको बहुत सारे Call आयोंगे अब आपने नोटिस क्या होगा कि Android में जब भी आपके पास कोई काल आता है तो आप इस Caller Screen को इसली मिनिमाइज कर सकते हैं और दूसरी चीज़े आपर टास्क कर सकते हैं आपस उपन करना है, इंटेनेट यूज करना है और जो भी आप पहले से काम कर रहे थे वह चीज़ आप कर सकते हैं लेकिन आईफोन में यह सिस्टम नहीं है अगर दोस्तों आपको कोई काल करता है और आप अपने आईफोन में कोई IMPORTANT काम कर रहे हो तो भाहिया वो जो कॉलर स्क्रीन है वो मिनिमाइज ही नहीं होता इसके लिए आपको या तो कॉल काटना पड़ेगा या फिर कॉल को रिसीव करना पड़ेगा पिक करना पड़ेगा अब आप सोचो आप अपने आईफोन पर कोई IMPORTANT काम कर रहे हो कोई मुवी देख रहे हो वेब सीरीज देख रहे हो और जिसका भी कॉल आया है उसकी कॉल को आप रिसीव नहीं करना चाते है लेकिन फिर भी बार बार ओ जो कॉलर ट्यून है जो स्क्रीन पर आय जा रहा है आप एक Android से आईफोन में स्विच होंगे यस और यह चीज़ सच बताओ ना मुझे भी बहुत ही इरिटेटिंग लगती है नमर टो क्या हो दोस्तो अगर मैं आपसे कहूँ कि आपने घूचचछ विचाहँ चीज़ नहीं कर सकता ही? ईए जोओ दोस्तो आपको Android स्मार्ट फॉन मिलता है याप Android में इंट Cecilie पर किसी भी वेबसाइट पर जाके डाउड इंटर पर जाके कुछ भी फोटोज वीडियोज मूवीज वगरो को इसली हम पर डाउड कर सकते हैं लेकिन अगर आप आयोस यूज करते हो तो दोस्तों आयोस में आप भले ही कोई सा भी ब्राउजर सित्माल कर लो वहां पर दोस्तों आप इंटरेनट से किसी भी थर्ट-party वेबसाइट से यहां पर किसी थरा के हापर म्यूजिक या फिर विडियो जा फिर मूवीज को अगर डाउड करना चाते हो अपने गैलरी में नहीं कर सकते अब आई फॉन में music सुनने के लिए Apple अपना खुद का एक music आप देता है जिसके अंदर अगर आपको कोई गाना सुनना है कोई अपना फेवरेट सौंग गाना है तो इसके लिए अपको pay करना पड़ेगा यानि कि pay service आपको देखने को मिलता है लेकिन अगर अगर आपको कोई favorit music डाउपलोड कर लिया, अगर आपको बाहर से कुई विडियो, विडियो अगर आपको सिखने के डालना चाहते हो तो आप नहीं कर सकते हो इसलिए अपको पहले अपने computer फोम्टोप शिस्टम में एऐट आइटूने डाउनोड करना पड़ेगा म Crash एक नॉनन यूजर्य को एतना स्मी самых tech यह चीज आप ध्यान अगना जब आप Android से iPhone में स्विच करते हो तो यह चीज आपको जिलना पड़ सकता है Next, Customize UI अगर एक Android user हो आप गीक हो तो आपने अपने Android smartphone में तरह तरह के दोस्तों UI को चेंज करा होगा तरह के यहां पर आपने launcher इस्तमाल कि होंगे कस्टमाइज किया होगा यहां पर अपने menu को, home screen को लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि आप अपने iPhone में यह चीज नहीं कर सकते बिलकुल भी आपको जो Apple यहां पर अपना UI प्रोवाइड कर रहा है वही आपको हमेशा के लिए इस्तमाल करना पड़ेगा तो सोचो कितना irritating है यह अगर आप iPhone यूज करते हो तो आपको पता होगा कि जो Apple है अपने iPhone में सदियों से same UI का ही इस्तमाल करता है कितने ही iOS आगे version upgrade होगे लेकिन दोस्तों जो UI है वो same का same ही है चलो same तो है it's okay कोई बात नहीं लेकिन बूरी बात भी है कि अगर हम इसके UI को change करना चाहें बदलना चाहें कोई launcher add करना चाहें Simple मैं कहूं तो जिस तरह से आप Android smartphone को customize कर सकते हैं आपर अपने menu को UI को change करके अपने Android smartphone को attractive बना सकते हैं वैसी चीज़ आप यहां पर iOS में यानि की iPhone में बिलकुल नहीं कर सकते Next ही जाता है memory card वैल आप से वी लोग को पता है कि Android में दोस्तों आपको memory को यानि की इंटनल स्टोरेज को expand करने के लिए अलग से dedicated SD card का support भी मिल जाता है मतलब SD card के लिए एक support मिलता है लेकि दोस्तों आपने iPhone देखा होगा iPhone के किसी भी model में आपको किसी भी तरह के memory card का support नहीं मिलता मतलब उसमें आपको जो fix एक इंटनल स्टोरेज का support दिया जाता है सेम उतने ही size को आप इस्तमाल कर सकते हो ना आप उसे expand कर सकते हो नेक्स्ट है charger वैल आप सभी लोग को दोस्तों पता होगा जब भी आपको एक नय iPhone खरीदते हो तो iPhone में दोस्तों आपको charger मिलता है वो बहुत slow होता है और आपको अलग से अलग से कुछ एक्स्ट्रा पैसे देके यहां पर आइफोन के लिए fast charger खरीदना पड़ता है मतलब आप आइफोन के लिए एक लाग डेर लाग रुपे दे रहे हो लेकिन उसके बावजूद भी आपको अलग से charger के लिए भी पे करना पड़ता है यह तो छोड़ो दोस्तों यहां पर आइफोन में दोस्तों सिर्फ आइफोन का charger ही आप इस्तमाल कर सकते हो किसी दूसरे कंपनी या फिर के लो दूसरे Android स्मार्टफोन के charger को आप इस्तमाल करना चाहो तो नहीं कर सकते जिस तरह से आप पर देखा होगा अगर आपके आपक इस्तमाल कर सकते हो किसी दूसरे कंपनी का इस्तमाल कर सकते हो किसी दूसरे Android स्मार्टफोन ब्रैंड के charger आप यूज करना चाहो तो नहीं कर सकते Apps Download आपने देखा होगा Android में दोस्तों आप कहीं से भी इंटरनेट से किसी भी थर्पार्टी एप्स किसी भी थर्पार्टी वेबसाइट पे जाके आप AP के डाउनलोड करके सिंप्ली अपने फोन में Android Apps को इस्तेमाल कर सकते हैं डाउनलोड कर सकते हैं इसके अलावा दूस्तों आपको प्ले सोर में बहुत सारा ऐसे फ्री के अप्लिकेशन मिल जाएंगे लिकिन अगर दोस्तों हम बात करते हैं iOS की यानि कि iPhone में तो iPhone में दोस्तों सिर्फ और सिर्फ आपको पैसे देना होंगे मतलब मोसलि अगर आप Android से इंफरमीशन देनी पड़ेगी तो इतना जह जहट और यह बहुत ही जय्यादा रेटेटिंग के इन सारी चीजों को ध्यान से देखो कि तो यह बहुत ज्यादा रेटेटिंग लगता है मतलब आपने एक फोन के लिए एक लाग डिल लाग रुपे पे करा लेकिन फिर भी आप इन सारी चीजों को नहीं कर सकते यहाँ इस पीछ़े है ना इसारी आप फोन को प्में बिलाल इसारी प्लिदा आईफोन और चाम में नहीं करते हैं सांधर अपलो प्म्हाइटी आप इसक्रीजों कि मिला है अर फोन को जी जरूर कर देना वीडियो को शेयर कर देना ताकि और लोगों को भी जानकर मिल सके और अगर आपको कुछ भी सवाले नीचे कमेंट कर सकते हो और ऐसे ही वीडियो के लिए ऐसी फ्यूचर वीडियो के लिए टेक रिलेट वीडियो के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब क करे सकते हैं आप पर और कुछ भी सवाल है तो मुझे आप शोशल मीडिया पर जाके फॉलो करके वहां पर पी जाके पूछ सकते हैं सुमिलता हूं दोस्तों मैं आपको एक और नए और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए बाबाई